साथियों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पीटीईटी 2022 की फीस रिफंड प्रक्रिया को लेकर के कि आपकी जो फीस रिफंड है वो प्रक्रिया कब से शुरू होगी, क्या-क्या इसके लिए डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और कितनी फीस आपको रिफंड होने वाली है, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स के कमेंट यही आ रहे थे। तो आप लोगों को इससे पहले थोड़ा सा ये बता देता हूँ कि इस यूट्यूब चैनल पर जो भी जानकारी दी जाती है वो आपकी ऑफिशियली साइट से दी जाती है, तो आप इस चैनल पर आंख बंद करके विश्वास कर सकते हैं और आप लोग इसको सब्सक्राइब करके रखें ताकि जैसे ही कोई अपडेट आए तो वो आपको उसका नोटिफिकेशन समय पर मिल जाए। देखिए, हर वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है आपको, लेकिन आपके जो काम का नोटिफिकेशन आपको आता है वो आप ज़रूर देख लें, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूँ कि आपकी जो आज 25 तारीख यहाँ पर हो चुकी है और जो एडमिशन फीस है सिक्स लिस्ट जिनकी जारी की गई थी उनकी कल लास्ट डेट है फीस भरने की, तो वो आज फीस भर दें और कल तक है वो रिपोर्टिंग करें। परसों आपकी जो लास्ट डेट है 27 तारीख है रिपोर्टिंग करने की, ठीक है। तो इसके अलावा ये जानकारी भी आपको देना ज़रूरी था, इसलिए तो ये मैंने आपको बता दिया है। देखिए, अब हम बात करेंगे आपकी पीटीईटी की फीस रिफंड की लेकर के। तो आपकी जो फीस रिफंड है प्रक्रिया, वो ये जो आपकी छठवीं लिस्ट है ये हो जाएगी कंप्लीट, तो उसके बाद में है आपकी फीस रिफंड की प्रक्रिया है वो प्रोसेस में आने वाली है। तो कब तक आ जाएगी? देखिए, अभी तक मैं आपको बता दूं तो जनवरी 2023 15 जनवरी के आसपास है आपके फॉर्म हैं वो स्टार्ट हो सकते हैं। 15 जनवरी के आसपास आपके फीस रिफंड के फॉर्म शुरू हो सकते हैं और इसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह है वो आप पहले से तैयार रखें, जिसमें आपका आधार कार्ड आपके पास होगा, आपको एक बैंक अकाउंट की ज़रूरी होगी जो आपका स्वयं का होना चाहिए, तभी उसमें आपके पैसे है वो रिफंड होंगे, वरना फीस है वो दूसरे के अकाउंट में रिफंड नहीं होगी, ठीक है। तो इसके बाद में हम यहाँ पर ये बात कर लेते हैं, जो डॉक्यूमेंट्स में आप अपनी फ़ीस पाँच हज़ार रुपये और बाईस हज़ार रुपये की रसीद है ये दोनों एक जगह रखें, चालान नंबर आपके पास में होने चाहिए। उसके बाद में आप बोलोगे कि हमें हमारे पास में रसीद नहीं है, प्रिंट कैसे करें, क्या करें, तो वो चीज़ें हैं वो आपकी परेशानी पर रहेगी। इसके अलावा यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि कितने रुपए हैं वो आपके वापस आएंगे। तो जिन विद्यार्थियों ने पाँच हज़ार रुपये जमा करवाए हैं और उनको कॉलेज नहीं मिली है तो उनके मात्र चार सौ रुपये कटेंगे और बाकी के जो आपके छियालीस सौ रुपये हैं वो आपको वापस रिफंड हो जाएंगे। जिन विद्यार्थियों को कॉलेज मिल चुकी है और रिपोर्टिंग प्रक्रिया समय पर नहीं की है, आगे फीस वगैरह भी नहीं जमा कराई है, तो उनको यहाँ पर चौवालीस सौ रुपये वापस मिलेंगे। और जिनको बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस जिन्होंने भर दी है और फिर रिपोर्टिंग वगैरह नहीं करवाई है तो वो तो आपको रिफंड होने वाली है। इसके लिए कोई दिशा निर्देश जारी नहीं किए गए थे कि इसमें से आपको कितने रुपए कटेंगे, तो इसमें साफ साफ है कि मेरे हिसाब से यही आपके चौवालीस सौ रुपये कटेंगे और चौवालीस सौ रुपये में से, सॉरी, पाँच हज़ार में से छः सौ रुपये कटेंगे और बाकी जो आपके बाईस हज़ार रुपये हैं वो और आपके चौवालीस सौ रुपये जो बच गए वो है आपको रिफंड हो जाएंगे। और जैसे ही इसके फॉर्म शुरू होंगे तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन इस यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा। जैसा मैंने पीटीईटी की सारी जानकारी आपको उपलब्ध करवाई है, वैसे फीस रिफंड की सारी जानकारी भी आपको उपलब्ध करवाता रहूँगा। तो आज के इस वीडियो में साथियों इतना ही, मिलते हैं नई अपडेट्स के साथ में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।